सबसे पहले तो मैं प्रामन हुए फिर भी आपको मैं इतना मानती हूँ और मैं आपका हमेशा जब भी मिलती हूँ पैर चुती हूँ क्योंकि मैं आपको हमेशा आप जैसे आप बोलें हमको कि एक बहन के दर्जे में देखते तो उसी दर्जे में मैं आपको गौड की तरह देखती हूँ फर्स टाइम मिली थी तब भी बोल रही थी अभी मिली हूँ तब भी बोल रही हूँ और जब भी मिलूँगी तब भी बोलूँगी ये चीज और मेरको आपसे कभी काम के लिए लालच नहीं है मैं आपका हर टीम के लोग से बात करती हूँ लेकिन आज तक मैं यही नहीं बोली हूँ कि दुबारा खेसारी सर के साथ हमको काम चाहिए बस मैं यह बोली हूँ कि मेरे को जिस नजर में खेसारी सर पहली बार आमको देखे थे कि सौम्या मेरी फैन है वस में जिंदिगी भर खेसारी सर की वही एक फैन बन के रहना चाहती हूं तैंक यू तैंक यू सौम्या लिए और मैं बात बोलना चाहती हूं, सर मेरा मन में यह चीज बहुत तीनों से है और आप से में उस दीन से मिली नहीं थी, मिलने की बहुत कोशिस की थी, मेरे साथ बहुत गेम भी हुआ था, तो मैं आज आपके साथ मिली हूं तो बताना चाहती हूं, कि यह टाटू मेरे हाथ में जैसे आप देखे थे अभी भी है और आज इवन मैं जब तक रहोंगी तब तक रहेगा और यह कोई तिखावटी प्यार नहीं करते हूं में इंसे अगर यह होता तो इंडेस्टी में में हमको काम करने को बहुत दिक्कत होता है कि आरे खेसारी का टैटू वह अटाओगी तब मूवी में काम मिलेगा हम बोले नहीं दीजिए लेकिन यह आजीवन रहेगा मेरे हाथ में तैंक्यू देखो बिटा आप टैटू यह टाइटू बहुत छोटी चीज है जिंदगी में इस टैटू से बड़ा आपका करम है आपकी मेहनत है उसको बड़ा कर यह खेसारी तो अ मुझे लगता है कि हराणी राम का खषिन का हरादमी कंटाइटू बन वाकर बड़ा हो जाता है बट आपके अंदर भात थी आपने महनत की सिर्फ टैटू के वज़े से हो सकता है कि दुनिया आपको जानी बट इस दुनिया के दिल में जगा बनाने के लिए आपने महनत की कि हमारी जार आज हरादी से लेटाई बड़ी मैं एक बार आपको मतलब उसी दर्जे से प्यार से हाग करना चाहती हूँ कर दो वाल जाइक है कैसे पुलने को भी नहीं आता था शरी बताय थे यसे बोलो बेटा अर सर बीच में हमको चड़ाने बढ़ाने वाले लोग भी बहुत कोई बात नहीं है सब इस्टेज पर डिसका सर्णी होता है उसके वज़े से मैं आपसे दूर हुई थी बड़ आप नहीं होना चौती हूं